Hello guys, I welcome everyone to C Latif Academy. जो हमारा प्रीवियस वीडियो था उसमें हमने first five year plan, second five year plan and third five year plan को कवर किया। तो आज हम इस वीडियो में उससे आगे जो प्लान्स हुए उनके बारे में पढ़ेंगे। एंड बहुत सारे कमेंट्स मिले मुझे मुझे बहुत ज़्यादा खुशी हुई। बहुत सारे लोगों ने कहा कि आप पटवारी का जो इंडियन इकोनॉमी का सिलेबस है उसको कवर कीजिए। तो इंशाल्लाह मैं इंडियन इकोनॉमी के सारे टॉपिक्स को कवर करूंगा। तो जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, मोस्टली फाइव ईयर प्लान्स है, इन्फ्लेशन के रिलेटेड जो भी टॉपिक्स आएंगे या जो इकोनॉमिक रिफॉर्म्स हैं उनको हम कवर करने की कोशिश करेंगे। तो चलो आज हम देखेंगे जो थर्ड फाइव ईयर प्लान था वो हमने देखा, that was based on Gadgil Yojana and वो 1961 से शुरू हुआ था 66 तक। फिर आपने देखा था जो उस <clears throat> टाइम पे जो वार्स हुए थे, इंडो चाइना वार हुआ था या इंडो पाकिस्तान वार हुआ था, उस वजह से जो प्लान था उसमें बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स हो गई। तो उसके बाद गवर्नमेंट ने क्या किया, 1966 से लेके 1969 तक, ठीक है, 66 से लेके 69 तक प्लान हॉलीडे जिसको हम कहते हैं, प्लान हॉलीडे, that is कोई फाइव ईयर प्लान नहीं लाया गया बल्कि एनुअल प्लान्स लाए गए, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा पहला एमसीक्यू बन सकता है कि प्लान हॉलीडे जो था किस फाइव ईयर प्लान के बाद आ गया, तो आपका आंसर होना चाहिए थर्ड फाइव ईयर प्लान के बाद। जो एक्चुअली एनुअल प्लान्स थे ये क्यों आ गए, क्योंकि जो थर्ड फाइव ईयर प्लान था मैंने आपको पहले वीडियो में कहा है कि वो बहुत ज़्यादा, उसने उतनी ज़्यादा अचीवमेंट्स नहीं की, वो फेलियर हो गया। जो डिफरेंट सेक्टर्स इकोनॉमी के थे वो स्टैगनेंट हो गए। जो भी कोई सेक्टर था, चाहे प्राइमरी सेक्टर था, सेकेंडरी सेक्टर था या टेरिशरी सेक्टर था, वो सारे सेक्टर स्टैगनेंट हो गए, रुक गए, उन्हें काम नहीं किया, उनकी ग्रोथ नहीं होने लगी, ठीक है। तो जो 1966 था, जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया था उसने डिक्लेयर किया डिवैल्यूएशन ऑफ रुपी, जो मैंने आपको पहले भी कहा, ठीक है ना, rupee devaluation took place in 1966। जब हम डिवैल्यूएशन ऑफ करेंसी करते हैं, इंडिया की करेंसी आपको पता है रुपी है, ठीक है ना। तो जब हमने डिवैल्यूएशन ऑफ रुपी की क्यों करते हैं, हमारा मोटिव होता है increase the exports of the country, export जो है वो ज़्यादा होने चाहिए। तो ये क्वेश्चन बन सकता है हमारा, ठीक है। Devaluation of currency takes place in order to boost, नीचे ऑप्शंस हो सकते हैं imports, exports, none of the above. तो आपको कहना है एक्सपोर्ट्स। अगर मुझे एक्सपोर्ट्स को बूस्ट करना होता है ना, तो मैं क्या करता हूँ, रुपी को डेवलवेट करता हूँ। इंडिया ने सेम थिंग की, ठीक है। तो जो फोर्थ प्लान था उसको पोस्टपोन किया गया, तीन एनुअल प्लान्स इंप्लीमेंट किए गए, ठीक है। तो जो इकोनॉमिस्ट्स है उन्होंने इसी पीरियड को कहा, that is from 1966 to 1969, this period was known as plan holiday by economists. Economists ने इसका नाम दिया प्लान हॉलीडे। तो यहाँ पे आपके लिए क्वेश्चन बन सकते हैं, एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन बन सकते हैं।
Plan holiday is the period from, तो आपका ऑप्शन होना चाहिए आंसर आसे 1966 to 1969। Okay, hope you have understood this thing. तो अब हम आगे जाएंगे, फोर्थ फाइव ईयर प्लान पे आ जाएंगे। फोर्थ फाइव ईयर प्लान जो था एक्चुअली क्या था एंड इसके टारगेट्स क्या थे, सारा सारा कुछ हम देखने की कोशिश करेंगे। जो फोर्थ फाइव ईयर प्लान था इसका जो पीरियड था that was 1969 to 74। ये स्टार्ट होगी 1969 में, कब तक? 74 तक, ठीक है ना। First five year plan was started in 1951, 56 तक रहा। उसके बाद सेकेंड फाइव ईयर प्लान जो था 1956 से लेके 61 तक था। थर्ड फाइव ईयर प्लान जो था that was 1961 to 66, then 66 से लेके 69 तक, ठीक है, प्लान हॉलिडे, तीन एनुअल प्लान्स हमने लाए। फिर हम आ गए फोर्थ प्लान पे, that was in 1969 to 74। तो यहाँ पे प्रपोज जो प्लान आउटले था ना that was 24880 crore and जो एक्चुअल एक्सपेंडिचर था that was 15779 crore, ठीक है। ये क्या होता है प्लान आउटले, हमने प्लान में बनाया था इतना खर्चा हो सकता है, लेकिन एक्चुअली 15,779 करोड़ ही स्पेंड किए गए। ओके, जो ऑब्जेक्टिव था ना इसका वो क्या था, ग्रोथ, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। ऑब्जेक्टिव क्या था, growth with stability and progressive achievement of self reliance. Growth with stability का मतलब क्या होता है, ठीक है, हमने चाहे ग्रोथ होनी चाहिए विथ स्टेबिलिटी, जो कंट्री है ना स्टेबल रहनी चाहिए, there should be no haphazard things, ठीक है। Second, progressive achievement of self reliance, हम सेल्फ रिलायंट बनने चाहिए। तो what do we mean by self reliance, खुद मुख्तार, we should produce, ठीक है, एवरीथिंग, मतलब एवरीथिंग नहीं कह सकते बट मेजॉरिटी ऑफ थिंग्स हम अपनी कंट्री में प्रोड्यूस करने चाहिए, ठीक है। Because India जो था it was facing a problem, food जो था ना हमें अदर कंट्री से लाना पड़ता था, या जो मशीनरी प्रोडक्ट्स थे ना बाकी मुल्कों से हम लाते थे, that was problem. हमने सोचा यार हम सेल्फ रिलायंट बने, ठीक है, को that's why इसका जो ऑब्जेक्टिव था that was growth with stability and progressive achievement of self reliance. जो मेन गोल रहा इसका ना वो क्या था एक्चुअली, वो था improving condition of under privileged and weaker sections. जो अंडर प्रिविलेज्ड सेक्शंस थे या वीकर सेक्शन थे, जैसे एस सीज थे, एस टीज थे, ओ बी सीज थे, ठीक है ना, इंडिया में दलित जिनको हम कहते हैं, तो वो जो थे उनकी कंडीशन को इम्प्रूव कैसे किया जाए, ठीक है। एंड जो सबसे बड़ी बात थी that was food security.
ठीक है, ये मेन गोल था इसका, बिकॉज आपने अभी बोला सेल्फ रिलायंस यहाँ पे, ठीक है, सेल्फ रिलायंस में सबसे बड़ी चीज़ जो थी दैट वाज एग्रीकल्चर। हमने सोचा यार जो मेन गोल रहेगा वो फूड सिक्योरिटी का रहेगा। तो आपको खुद समझ आना चाहिए यहाँ पे, ठीक है, जो दो साल थे प्लान्स के वो बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल थे, because record food grain production हो गई, इसमें ग्रीन रेवोल्यूशन आ गया, ठीक है ना। वो एक अलग से हम पढ़ेंगे उस टॉपिक को, ग्रीन रेवोल्यूशन को, लेकिन यहाँ पे हम कह सकते हैं कि जो ग्रीन रेवोल्यूशन था पहले दो सालों में क्या हो गया, बहुत ज़्यादा फूड प्रोडक्शन, बिकॉज हम चाहते थे ना सेल्फ सफिशेंसी, सेल्फ सफिशेंट बने, ठीक है, तो उस वजह से इंडिया में ग्रीन रेवोल्यूशन स्टार्ट हो गई। ग्रीन रेवोल्यूशन क्या था, बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो गई फूड प्रोडक्शन वाइडली, कौन सा, राइस, ठीक है, एंड वीट बहुत ज़्यादा। तो यहाँ पे आई कैन ऐड जो ग्रीन रेवोल्यूशन का कॉन्सेप्ट था किसने दिया था, ठीक है ना, तो पी एस स्वामीनाथन जो थे इंडिया में, प्लस और एक थे नॉर्मन बोरलॉग, ठीक है, दे रिसर्चड, ठीक है ना, देन दे इंट्रोड्यूस्ड, उनने इंट्रोड्यूस किया एक सीड इंडिया में, ठीक है, that was bought from Canada. जब उसको इंडिया में इंट्रोड्यूस किया गया ना तो बहुत ज़्यादा प्रोडक्शन निकल गई उस टाइम, वाइल्डली ज़्यादातर वीट की। तो यहाँ पे एक क्वेश्चन बन सकते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है, बहुत सारे एग्जाम्स में पूछा गया है, who is father of green revolution, ठीक है, तो हमारा आंसर होगा नॉर्मन बोरलॉग। तो अब और एक क्वेश्चन है important from our exam point of view, वो ये है कि who is father of green revolution in India, तो हमारा आंसर होगा नॉर्मन बोरलॉग, ठीक है, ठीक है ना, सॉरी हमारा आंसर होगा पी एस स्वामीनाथन, ठीक है, इंडिया का स्वामीनाथन जो था ना, ठीक है, ही वाज एग्रीकल्चरल साइंटिस्ट, उसी की वजह से इंडिया में ग्रीन रेवोल्यूशन आ गई। तो दो MCQs, first one is father of green revolution Norman Borlaug, second who is father of green revolution in India P S Swaminathan, ठीक है। और एक जो ये फोर्थ प्लान था, इंडिया ने क्या किया, इसने अडॉप्ट किया import substitution policy and export promotion policy. उसका मतलब क्या होता है, हमने चाहा हम ज़्यादा से ज़्यादा एक्सपोर्ट करें एंड इंपोर्ट को सब्सटीट्यूट करें, दैट इज़ हमने एक ऐसी पॉलिसी इंटरनेशनल ट्रेड में इंट्रोड्यूस की जिसमें हमने कहा, ठीक है, जिसमें हमने ऐसे मेजर्स इंट्रोड्यूस किए कि हम ज़्यादा से ज़्यादा एक्सपोर्ट प्रमोशन पे फोकस करें, ठीक है, यहाँ से चीज़ों को भेजें अदर कंट्रीज़, उसी का मतलब है ना सेल्फ सफिशिएंसी, यस, ना कि दूसरे कंट्री से लाए। उस टाइम ज़्यादा फूड ही लाते थे हम यहाँ, ठीक है, इससे पहले, दैट्स वाई.
जो टारगेट था ना दैट वाज 5.6, कुछ बुक्स में 5.7 मिलेगा आपको, ठीक है, but we can say it was 5.6 और समवट। लेकिन जो अचीवमेंट थी दैट वाज 3.3। ओके, क्यों थी खाली 3.3 अचीवमेंट, इसके क्या कॉजेज थे, ठीक है। फर्स्ट था रन अवे इन्फ्लेशन, इन्फ्लेशन था बिकॉज इस टाइम 1972 में ऑयल क्राइसिस हो गए, या उसको हम सप्लाई शॉक कहते हैं, ठीक है ना, सप्लाई शॉक। जब ऑयल क्राइसिस हो गए तो इन्फ्लेशन, ठीक है ना, जो प्राइस ऑफ ऑयल थे ना उसके दाम बहुत ज़्यादा बढ़ गए, तो उस वजह से जब ऑयल के प्राइसेस इंक्रीज़ होते हैं ना, जो हमारा फूड है, जो बाकी चीज़ें हैं ना, वो महंगी हो जाती है, क्योंकि फ्यूल चार्जेस बहुत ज़्यादा होते हैं ना, ट्रांसपोर्टेशन कास्ट को ना इंक्रीज़, उस वजह से, ठीक है, दैट्स वाई, ठीक। तो दूसरी चीज़ क्या हो गई, ह्यूज इन्फ्लक्स ऑफ रिफ्यूजीज़। तो इसमें क्या हो गया, इंडो पाक जो वार था, इसी तरीके से 1972 में जंग हो गई, you should know it, Bangladesh Pakistan, ठीक है। तो जो बांग्लादेश से बहुत ज़्यादा रिफ्यूजीज़ इंडिया में आ गए, ठीक। तो refugee crisis that also was the major cause of failure.